ही एस एकट वेकंसी साद्य साथ सो आठ सौ कोस्ट की वेकंसी है व्योजर चोइस थैजिस के आखिर में चोइस में पूरी होगी ऐसे कैसे एस इस साथ से चोइसव दिए कि वेकंसी तो टैजरि जो इंद ओ धी। और उसी वटी अयोगी तिर और एतलाइक तो ट्री सउट Q और मेंस पेपर थोड़ा सा डिफरेंट है, इसकी तैयरी करने का फाइदा क्या है, फाइदा है कि अगर इसमें सेलेक्शन नहीं भी होता है, तो अभी आपका जैनल इस्टेड इतना अच्छा हो जाएगा कि आप दूसरे किसी एक्जाम को भी देव दोगे ना, वो आपके दा यह है, बट यह भी कब भरती पूरी होगी, मुझे लगता है कि 2023-2025, क्योंकि एक साल में तो आज इन तक कोई सरकार की भरती पूरी नहीं होगी, तो यह हो सकती है, बट इसको अभी बहुत टाइम लगेगा, इससे पहले एक बार रीट भी करवाएंगे, क्योंकि नए बच लग जाएगा, और मैं मानता हूँ कि आपको इस परिक्ष यह भरती जब आएगी, चार-पांचा मैने मिल जाएगी, उस समय इसकी तैयारी कर लेना, अभी से इसकी तैयारी में आपका जोस में बन पाएगा, ठीक है, एलडिसी 2023 में आ जाएगी, आप देख लेना, और 2024 में बिल्कुल पाइपलाइन में है, और आप मान के चलिए, चैसाथ अजार पदों की भरती, फश्ट गिर्की, दो अजार, तेईस, चोईस में आपको देखने को मिलेगी, तेईस में भरती लास्ट में आ जाएगी, तो चोईस में पूरी हो जाएगी, अभी से तैयारी करोगे तब ही आप अपना साल, जो सब्जेक्ट है, वो एक साल में बहुत बड़ी आ तरीके से अच्छे से कर सकते हैं, तो असिस्टन पॉफिसर की वेकिंसी आने वाली है, आप इसकी तैयारी कर सकते हैं, इसकी योगत भी यह हैं कि जब इंट्रुव्य होगा, इसका सब्जेक्ट तैयार रखोगे, एक यह बढ़िया उप्सर ने आपके पास में है, आसे इंट्रुफेसर नेट वाला उप्सर आपके पास में बढ़िया है,